Hello, good afternoon everyone, जय हिंद स्टूडेंट्स, कैसे हैं सब लोग? क्लास का टाइमिंग आप सबको पता चल ही गया है कि अब दो से तीन होगा डेली, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। और अब हमें दो बजे ही मिलना है प्रिपरेशन के लिए। गुड आफ्टरनून, हेलो, सब लोग ज्वाइन हो गए हैं, शुरुआत करें आज के लेक्चर की। देखते हैं आज हम देखने वाले हैं हमारा किंगडम एनिमेलिया। कल हमने देखा था हमारा प्लांट किंगडम, उसमें क्या क्या थे सारे के सारे हमने चीज़ें देखी थी, हमने उनके एग्जाम्पल्स को समझा था, हम, हमने कंसेप्ट मैप को समझा था, राइट। आज हम लोगों को देखना है हमारा एनिमल किंगडम, जो कि रिलेट करने में काफ़ी ईजी हो जाएगा। इसमें जो दो बातें हमें ध्यान रखनी है, सबसे पहले उन चीज़ों को समझते हैं। पहली बात, कंसेप्ट मैप इसमें भी है, इसीलिए कंसेप्ट मैप को देखेंगे अच्छी तरह से। और दूसरी बात, जो भी फाइलम्स हम आज कवर करेंगे, किंगडम के बाद क्या आता है, फाइलम आता है ना, पीसीओ फंगस से याद रखा था। तो जो भी फाइलम्स हम आज कवर करेंगे उन सब के एक एक एनिमल्स को आप अपने दिमाग में रखेंगे एक स्टार एनिमल की तरह, एक बुकमार्क एनिमल की तरह, ठीक है, जिससे अपन उसके सारे फीचर्स उसको बता पाएंगे उस एनिमल को इमेजिन करके, ठीक है। जैसे कहीं अगर हमने किसी फाइलम में पढ़ा है स्टारफिश, तो स्टारफिश हम हमारा वो एक बुकमार्क हो जाएगा, ठीक है, उसको ध्यान में रखकर हम उसके सारे फीचर्स बताएंगे तो कंपैरेटिवली थोड़ा इजी हो जाएगा। एग्जाम्पल्स और भी ध्यान रखने हैं, लेकिन हर फाइलम का एक एनिमल हम असेंशियली याद रखेंगे, ठीक है, उसको बुकमार्क करके रख लेंगे हमारे दिमाग में। ये दोनों चीज़ें क्लियर हैं तो हम आज आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। चलिए अब क्लास शुरू करने वाले हैं, ठीक है। आज का टॉपिक किंगडम एनिमेलिया। सबसे पहले आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम कवर करेंगे सबसे पहले हमारा कंसेप्ट मैप। कंसेप्ट मैप के बाद में हम कवर करेंगे respective phylums and examples, respective phylums और उनके एग्जाम्पल्स। आज का हमारा ये शेड्यूल होने वाला है, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल दीपशिखा, रिलेट करके पढ़ेंगे हम सारे एनिमल्स को। इमेजिन करना जब इजी हो जाता है ना, तब सब कुछ दिमाग में डॉट्स जो हैं वो सारे कनेक्ट होने लगते हैं। इंपॉर्टेंट क्या है, हम किसी भी डायरेक्शन में ना पढ़ें, सब कुछ लिंक करके पढ़े। ब्रेन सेल्स मैंने बताया था ना, न्यूरॉन्स, सारे न्यूरॉन्स का भैया बेहतरीन कनेक्शन होना चाहिए, तभी याद रहेंगी सारी चीज़ें, ठीक है।
चलिए सबसे पहले हमारा जो किंगडम एनिमेलिया था उसके क्या क्या फीचर्स थे, उसके बेसिक फीचर्स क्या थे? सबसे पहले यूकैरियोटिक थे, बिल्कुल थे। हम क्या है, यूकैरियोट्स है ना, हमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस है, ठीक है। मल्टी सेल्यूलर, बिल्कुल हम मल्टी सेल्यूलर थे, बहुकोशिकीय थे, है ना। उसके बाद में हेट्रोट्रॉप्स थे, हम खुद का खाना बना पाते हैं क्या? नहीं बना पाते हैं, वो तो प्लांट्स कर रहे थे, मतलब हम हेट्रोट्रॉप्स भी हैं। हम में सेल वॉल नहीं होती, ये क्वेश्चन भी आया था, मैंने बताया था, हम में कोई कोशिका की भित्ति नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि हम बारिश से बच सकते हैं ना, एग्जाम्पल बताया था ना, बारिश से हम बच सकते हैं, हाइपोटोनिक सोल्यूशन होता है उससे हम बच सकते हैं। प्लांट्स नहीं बच सकते, उनके सेल को फटने से बचाने के लिए उनके बाहर एक सेल वॉल होती है। हम में सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, हम में सिर्फ एक कोशिका की झिल्ली होती है, ठीक है। श्रद्धा मिश्रा मैम नोट्स कैसे बनाएं? बेटा नोट्स पता है क्या चीज़ होती है, तुम लोगों को ना एक बेसिक सा एक प्यारा सा कंसेप्ट बताती हूँ नोट्स का। नोट्स ऐसे होने चाहिए जिनको म्यूजियम में ना लगा सकें, जिनको सिर्फ हम समझ सकें, और जितने छोटे से छोटे नोट्स बना सकते हो उतने छोटे नोट्स बनाने हैं कि उनको एक बार पढ़ा, एक बार देखा पेज की तरफ और वो याद हो गया। नोट्स को लेकर कभी रटने मत बैठना, ठीक है। नोट्स को एक बार अगर हाथ में लिया ना तो उनको दस बार अगर देख लोगे तो वो आपके दिमाग में एक पिक्चर इमेज उसकी छप जाएगी जो एग्जाम में एज इट इज आपके दिमाग में उतर के आएगी। रटने मत बैठना, एक बार बैठ के दस बार उसको देखना, देखना है, रटने नहीं बैठना है। इस तरह से बनाने हैं नोट्स कि सिर्फ हमें समझ में आए, सबसे शॉर्ट फॉर्म में हो और मैं किस तरह से पढ़ाती हूँ कंसेप्ट मैप के फॉर्म में ना, तो बार बार सिर्फ कंसेप्ट मैप को ही देखना है। अपन ने खाते खाते चलो खाने से पहले एक बार कंसेप्ट मैप को देख कर रख दिया, सोने से पहले एक बार कंसेप्ट मैप को देख कर रख दिया, दो दिन के अंदर ना वो कंसेप्ट मैप तुम्हारे एकदम दिमाग में छपा हुआ होगा, इस बात की मैं गारंटी ले रही हूँ, ठीक है। रिविजन ही है जो सबसे इंपॉर्टेंट है और उसके लिए नोट्स होने चाहिए एकदम कंसाइज, एकदम शॉर्ट, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। क्लियर है? चलो आज मैम भित्ति का मतलब क्या होता है? भित्ति का मतलब बेटा होता है सेल वॉल। सेल की जो भित्ति थी आ, वो थी हमारी सेल वॉल, हिंदी में उसे भित्ति बोलते हैं, ठीक है। क्लियर है? Vishal Thapa, cell membrane, cell membrane झिल्ली होती है, सेल वॉल सेल की भित्ति होती है, ठीक है। लास्ट क्लासेस आप देख लीजिए, सेल मेम्ब्रेन मैंने डिटेल में एक्सप्लेन कर रखा है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियों को देखने वाले हैं, कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज को यहाँ पे हम समझने वाले हैं जो कंसेप्ट मैप में हमें दिखेंगी, ठीक है। वही देखना है हमें जिससे हम कंसेप्ट मैप को इजीली समझ पाए, उसमें कुछ टर्मिनोलॉजीज आएंगे, सबसे पहले उनको समझते हैं। पहली चीज, पहली है हमारी बॉडी की सिमेट्री। अब बॉडी सिमेट्री में ना यहाँ पे हमें दो एनिमल्स दिख रहे हैं, इससे हम समझेंगे क्या मतलब है। अगर ये पहला एनिमल है, ठीक है, इसको मैंने बीच में से काट दिया तो यहाँ का और यहाँ का पोर्शन सेम होगा। हम खुद ही का एग्जाम्पल देखें, अगर बीच में से एक लाइन ऐसी गई, ठीक है, तो मेरा ये वाला और ये वाला पोर्शन एकदम सेम होगा। इसका मतलब दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर पा रहे हैं अगर हम बीच के प्लेन से काट दें। ऐसी सिमेट्री को बोलते हैं हम बायलेटरल सिमेट्री, जो एक प्लेन से दो इक्वल टू इक्वल डिविजन्स में डिवाइड कर दे, ठीक है। लेकिन अगर हम देखेंगे ये प्यारी सी हमारी स्टारफिश को, स्टारफिश को हमने एक से ज्यादा प्लेन में काटा और जितने प्लेन्स में भी काटा वो इक्वल डिविजन्स दे रही है हमें, एक से ज्यादा प्लेन्स में इक्वल डिवीजन दे रही है, तो हमने इसको बोला, क्या बोला? रेडियल सिमेट्री। ये दो टर्म्स हम याद रखेंगे। क्या दो टर्म्स? एक तो बायलेटरल सिमेट्री और एक रेडियल सिमेट्री, ठीक है। बायलेटरल का मतलब एक प्लेन से काटा और दो इक्वल डिविजन्स हुए, रेडियल का मतलब एक से ज्यादा प्लेन से काटा और इक्वल डिविजन्स मिले। ये हमारी पहली टर्मिनोलॉजी। उसके बाद में बेटा आता है जर्म लेयर। जर्म लेयर का मतलब क्या होता है? जर्म लेयर एम्ब्रायनिक स्टेज में मिलती है। एम्ब्रायनिक स्टेज मतलब जब नया नया फर्टिलाइजेशन हुआ होता है, उसके बाद एम्ब्रियो बनता है ना, उसमें हमें जर्म लेयर्स देखने को मिलती है। बस इतना याद रखो, और ज़्यादा डिटेल में नहीं समझना है। अब ये जर्म लेयर्स जो होती है ना, यही आगे जाके पूरा ऑर्गन्स वगैरह बना रही होती हैं। तो और हमने ऑर्गेनिजम्स को किस बेसिस पे डिवाइड किया है कि उसमें दो जर्म लेयर्स हैं कि तीन जर्म लेयर्स हैं, ठीक है। SSC जीडी का क्लास होता है क्या इसमें? एसएससी के सारे एग्जाम्स का यहाँ पे प्रिपरेशन हो रहा है, भले वो जीडी हो, सीएचएसएल हो या सीजीएल हो, ठीक है, ये सबको कवर कर रहा है और एवरी डे सेम टाइम पर होगा, दो से तीन। यहाँ पे फोकस करिए प्लीज, ठीक है। चलो देखो अब अब इसमें क्या हो रहा है, अगर डिप्लोब्लास्टिक की मैं बात कर रही हूँ, मैंने क्या बोला? डिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या? डाई, डाई का मतलब होता है दो, मतलब दो लेयर। कौन कौन सी लेयर? एक एक्टोडर्म मतलब सबसे बाहर वाली, एक्टो मतलब सबसे बाहर वाली लेयर, और एक एंडोडर्म, एंडो मतलब अंदर वाली लेयर। डिप्लोब्लास्टिक में दो जर्म लेयर्स होंगी, एक होगी बाहरी एक्टोडर्म, एक होगी अंदर वाली एंडोडर्म। अगर यहीं पे हम आ जाते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक की तरफ, तो ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब ट्रिपल, ट्रिपल मतलब तीन, एक्टो और एंडो के बीच में सैंडविच की तरह आ जाएगी ट्रिप्लोब्लास्टिक में एक और लेयर जिसको हम बोलते हैं मीजोडर्म, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या पढ़ा, ठीक है, जर्म लेयर्स के बेसिस पे हम लोगों ने देखा कि दो टाइप के ऑर्गेनिजम्स हमें देखने को मिल रहे हैं। पहला कौन सा हो गया? डिप्लोब्लास्टिक, मतलब जिसमें दो लेयर्स हैं, एक बाहरी एक्टोडर्म, एक अंदर वाली एंडोडर्म। अगर हम ट्रिप्लोब्लास्टिक की बात करें मतलब तीन लेयर हैं, बाहर और अंदर के बीच में एक सैंडविच की तरह एक और लेयर आ जाती है जिसको हम बोलते हैं मीजोडर्म, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हमारा आ जाता है सीलोम। अब सीलोम का मतलब क्या होता है? देखो सीलोम का मतलब बेटा होता है कैविटी। क्या मतलब होता है सीलोम का? सीलोम का मतलब होता है कैविटी। जैसे हमारे शरीर में अंदर जो कैविटी है उसके अंदर सारे ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। आ, हमारी कैविटी के अंदर ही हमारा स्टमक है, हमारे लंग्स हैं, लिवर है, पैंक्रियाज हैं, उसी को बोलते हैं हम कैविटी। कैविटी को यहाँ पे बोला गया है सीलोम मतलब शरीर की गुहा, ठीक है। अब अगर किसी ऑर्गेनिज्म में कैविटी है कि नहीं है, इसके बेसिस पे हमने इसे तीन पार्ट्स में बांटा है। हम कैसे बढ़े थे? हम प्रिमिटिव से एडवांस की तरफ बढ़े थे, हम पुराने से लेकर नए की तरफ बढ़े, बढ़े थे। अगर पुराने ऑर्गेनिजम्स को हम देखें तो उसमें कैविटी नहीं होती है, इसीलिए उनको बोलते हैं एसीलोमेट। जिनमें कैविटी नहीं है उनको हमने बोला एसीलोमेट। सीलोम का मतलब होता है कैविटी। अगर हम देखें सूडोसीलोमेट, कूट गुहे का मतलब, सूडो का मतलब क्या होता है? फॉल्स, मतलब पागल बना रहे हैं। सूडोसीलोमेट मतलब कैविटी तो है लेकिन अभी भी उस कैविटी में थोड़े सेल्स देखने को मिल रहे हैं, एक प्रॉपर कैविटी नहीं बनी है, ठीक है। तो अगर हम प्रिमिटिव से एडवांस की तरफ जाएंगे, क्या बोला मैंने, अगर पुराने से हम थोड़ा एडवांस की तरफ जाएंगे तो हम जा रहे होते हैं, सबसे पहले आ जाता है हमारा एसीलोमेट। एसीलोमेट मतलब जिसमें कैविटी है ही नहीं, उससे थोड़ा सा एडवांस हमारा हो रहा है यहाँ पे सूडोसीलोमेट। सूडो का मतलब क्या होता है? सूडो का मतलब होता है फॉल्स, फॉल्स कैविटी मतलब ऐसी कैविटी जो अच्छी तरह से डेवलप नहीं है, उसके अंदर अभी भी सेल्स हैं, ठीक है। अब, अब और एडवांस हो गए, और एडवांस हो जाएंगे तो भैया प्रॉपर कैविटी आ गई। प्रॉपर कैविटी हम में है ना, हम सबसे एडवांस्ड हैं, हम सबसे एडवांस्ड एनिमल्स हैं, सोशल एनिमल्स हैं, ठीक है। हम में प्रॉपर कैविटी आ जाती है, हम सीलोमेट्स आ जाते हैं, ठीक है। तो क्या समझा हमने यहाँ पे? हमने यहाँ पे एक नई टर्मिनोलॉजी समझी है जो कि है सीलोम। सीलोम को बोलते हैं हम कैविटी, ठीक है। सबसे पुराने ऑर्गेनिजम्स में हमें कैविटी देखने को नहीं मिलती है, उनको हमने बोला एसीलोमेट। थोड़े एडवांस हुए, हमने उनको बोला सूडोसीलोमेट। सूडोसीलोमेट का मतलब फॉल्स कैविटी, ऐसी कैविटी जो प्रॉपरली डेवलप नहीं है, ठीक है, लेकिन उसमें अभी थोड़े थोड़े सेल्स प्रेजेंट हैं। उसके बाद में और हम एडवांस हुए तो हम आ जाते हैं सीलोमेट्स की तरफ, जिनमें एक प्रॉपर कैविटी प्रेजेंट होती है। आदर्श सिंह, नींद आ रही है तो बेटा वीडियो बंद करके सो जाओ, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम आते हैं सेगमेंटेशन। हमारी एक नई टर्मिनोलॉजी है। सेगमेंटेशन का मतलब क्या होता है? पार्ट्स में डिवाइडेड होना, सेगमेंट्स में डिवाइडेड होना। जैसे सपोज ये एनिमल दिख रहा है, या फिर हम अर्थवॉर्म को देखते हैं, क्यूट सी अर्थवॉर्म होती है। अर्थवॉर्म के छोटे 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 डिविजन्स होते हैं बॉडी के, है ना। ऐसे अगर अर्थवॉर्म है तो उसमें ऐसे डिविजन्स देखने को मिलते हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं सेगमेंट्स, इन्हीं को हम बोलते हैं खंड, ठीक है। अब यही अगर होता है तो हम उसको बोलेंगे खंडी भवन या फिर सेगमेंटेशन। ये हमारी एक और टर्मिनोलॉजी हो गई, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? आगे हम बढ़ते हैं स्केलेटन मतलब कंकाल। जैसे हमारा स्केलेटन किसका बना हुआ है? बोन्स का बना हुआ है, और वो हमारे अंदर है। इसका मतलब हमारे अंदर एंडोस्केलेटन है। एक्सोस्केलेटन मतलब बाहरी जो कंकाल होता है, ठीक है। बाह्य कंकाल को हम एक्सोस्केलेटन और अंतः कंकाल को हम बोलते हैं एंडोस्केलेटन, ठीक है।
Divisions within the body नहीं, ज़रूरी नहीं है कि विद इन द बॉडी ही डिविजन्स हो दीपशिखा, ऊपर भी अगर सेगमेंट्स में बॉडी डिवाइडेड है, ऊपरी लेयर भी अगर सेगमेंट्स में है तो उसको भी हम सेगमेंटेशन बोल सकते हैं, ठीक है, क्लियर होना चाहिए। चलो Pankaj Sharma, lectures 1 and 2 कहाँ मिलेंगे? सब YouTube पे अवेलेबल है, आप YouTube पे पेज पे जाके देखिए, ठीक है। चलो यहाँ तक सारे टर्मिनोलॉजीज समझ में आए हैं कि नहीं आए हैं? देखो हमने कौन कौन से टर्मिनोलॉजीज देखे हैं। सबसे पहले हमने देखा था बॉडी सिमेट्री, उसमें देखा था हमने बायलेटरल और रेडियल। उसके बाद में हमने जर्म लेयर में देखा था डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक, फिर सीलोम पे आए थे जिसको हम कैविटी बोलते हैं, ए सीलोमेट, सूडो सीलोमेट और आ जाता है हमारा सीलोमेट। उसके बाद में हमने सेगमेंटेशन देखा, स्केलेटन देखा, ठीक है। यहाँ तक सब कुछ क्लियर है क्या? तो एक बार थम्स अप दे दीजिए। यहाँ तक सब कुछ क्लियर है तो हम आगे बढ़ते हैं, बता दीजिए एक बार, सब कुछ क्लियर है सबको? कोई डाउट है कि आगे बढ़ें? कंसेप्ट में आप समझने वाले हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ समझने वाले हैं, उससे पहले ये सारी चीज़ें क्लियर होनी ज़रूरी थी, बता दो एक। Everything is clear? Bone is made up of Spartan, bone is made up of calcium and phosphate salts. Matrix में मैंने बताया था ना, जब हमने कनेक्टिव टिश्यू पढ़ा था कि बोन एक टाइप की कनेक्टिव टिश्यू होती है, उसमें ऑस्टियोसाइट्स होते हैं, उसकी जो मैट्रिक्स होती है वो कैल्शियम एंड फॉस्फेट सॉल्ट्स की बनी होती है जो उसको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग बनाती है। चलो परफेक्ट, एवरीथिंग ओके, चलो लेट्स गो, आगे बढ़ते हैं। आलोक पंडित जी आपके कमेंट्स मुझे दिख रहे हैं, नहीं मुझे किसी बच्चे से कोई दुश्मनी नहीं है, मैं आप सबके लिए ही हूँ यहाँ पे। कोई भी डाउट है तो आप मुझे बिल्कुल बता दीजिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब हम आने वाले हैं हमारे कंसेप्ट मैप पे, और मैं चाहती हूँ कि आप सबका मैक्सिमम कंसंट्रेशन यहाँ पे होना चाहिए। ये एनसीईआरटी से उठाया हुआ एक कंसेप्ट मैप है जिसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। चलो देखो, सबसे पहले हमारा एनिमेलिया किंगडम होता है मल्टी सेल्यूलर, ये हमें पता है। उसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया, जैसे हमने प्लांट्स को डिवाइड किया था कि थोड़ा सा प्रिमिटिव होगा या एडवांस होगा, वैसे ही हमने इसको डिवाइड किया। सेल्यूलर लेवल अगर है, ठीक है, सबसे प्रिमिटिव में क्या था, सबसे प्रिमिटिव में हमारे ऑर्गन्स नहीं आते, हमारे टिश्यूज नहीं आते। सेल्यूलर लेवल अगर है तो उसमें सिमेट्री हम किस बेसिस पे कर रहे हैं, सबसे पहले तो ये देखते हैं। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन सेलुलर है कि टिश्यू है कि ऑर्गन है, फिर सिमेट्री कैसी है, फिर बॉडी में कैविटी का क्या सीन है, फिर उसमें फाइलम कौन से आ रहे हैं, इस बेसिस पे हम डिवाइड करने वाले हैं, ठीक है।
चलो यहाँ पे देखो, अब सेलुलर लेवल अगर है और सिमेट्री मतलब सबसे असिमेट्रिकल, कोई सिमेट्री नहीं है, सबसे प्रिमिटिव है इसलिए उसमें सिमेट्री नहीं है, ठीक है। और सबसे प्रिमिटिव में क्या बताया था मैंने, शुरुआत किससे हुई थी, एसीलोमेट्स, जिसमें कैविटी नहीं होगी, तो उसमें आ जाता है फाइलम पोरीफेरा। नाम अच्छे से दो तीन बार देख लोगे तो याद हो जाएंगे। इसमें आता है, क्या आता है, पोरीफेरा। अब पोरीफेरा से हमें आ, सुन के ही क्या लग रहा है, पोर्स, पोर्स वाला ऑर्गेनिज्म। इसमें पता है क्या आता है, जो स्पॉन्ज होता है ना, आ, कार्टून आता था एक स्पॉन्ज बॉब, और स्पॉन्ज घर में भी यूज होता है, तो जो स्पॉन्ज होते हैं उसमें पोर्स होते हैं ना, वो इसका एग्जाम्पल है। पता है मरीन में भी, मरीन जो एक्वेटिक लाइफ है उसमें स्पॉन्जेस मिलते हैं, उसको बॉडी स्क्रब वगैरह की तरह यूज भी किया जाता है, वही स्पॉन्जेस होते हैं जो आते हैं पोरीफेरा में, ठीक है। चार्ट थोड़ा बड़ा कीजिए। देखो मैं जो बोलती जा रही हूँ ना, आप एक बार उसको समझते जाओ। जब आपके पास पीडीएफ आ जाएगा ना, तब ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए जो आपको समझ में नहीं आ रहा। यार इतना बड़ा चार्ट है, उसको मैं डिवाइड नहीं कर सकती थी ना, वो इतनी बड़ी स्क्रीन पे आ पा रहा था, ठीक है। अभी बस सुनते हुए चलो, समझते हुए चलो। देखो अगर हम बात करते हैं टिश्यू ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम लेवल की, तो अगर सिमेट्री में हम बात करें तो रेडियल प्रिमिटिव सिमेट्री होती है और बायलेटरल थोड़ी सी एडवांस सिमेट्री होती है, ठीक है। तो हम सबसे पहले रेडियल सिमेट्री के ऊपर आते हैं। अभी तक हमारी प्रॉपर कैविटी नहीं आई है, अभी तक कैविटी नहीं है, तो असीलोमेट ये भी है। तो इसमें आ जाते हैं हमारे सीलेंट्रेटा, जिनको हम बोलते हैं निडेरिया भी। अब सीलेंट्रेटा को हम निडेरिया क्यों बोलते हैं, इसका भी रीजन है, ठीक है। और एक आ जाता है टीनोफोरा। तो मैंने क्या बताया, रेडियल सिमेट्री में अगर कैविटी नहीं है तो उसमें दो फाइलम्स आते हैं, एक सीलेंट्रेटा जिसको हमने बोला निडेरिया भी, और टीनोफोरा। अगर हम बायलेटरल सिमेट्री की तरफ आ जाते हैं, अब थोड़ा एडवांसमेंट आ गया है, अब बायलेटरल सिमेट्री आ गई है, उसमें भी अभी तक अगर कैविटी नहीं आई है, एसीलोमेट है, तो आ जाएगा प्लेटी हेलमिन्थिस। प्लेटी हेलमिन्थिस का मतलब होता है, प्लेटी का मतलब होता है फ्लैट। फ्लैट वॉर्म्स यहाँ पे हमें देखने को मिलती हैं जिनकी सरफेस ऐसी एकदम फ्लैट होती है, ठीक है। अब अगर उसमें, अब देखो सूडोसीलोमेट आ गए हैं यहाँ पे, अब देख रहे हो कैविटी बननी शुरू हो गई है। सूडोसीलोमेट्स का ना पता है एक ही एग्जाम्पल है जो है एस्केलमेंथिस। इस पे ना डबल स्टार लगा लो क्योंकि सूडोसीलोमेट का एक ही एग्जाम्पल है। और एसीलोमेट से जब हम सीलोमेट्स की तरफ जा रहे हैं, बीच में जो सीडोसीलोमेट्स आ रहे हैं ना, यहीं पे हमारी कैविटी आना शुरू हुई है और इसका एक ही एग्जाम्पल है, इसलिए ध्यान रखो, एक ही एग्जाम्पल है इसलिए आ सकता है। क्या है इसका, है आ, हमारा एस्केलमेंथिस। उसके बाद में हम आ जाते हैं ट्रू कैविटी की तरफ, सीलोमेट्स की तरफ। तो इसमें कौन कौन से, इसमें बाकी के जो हमारे फाइलम्स हैं वो आ जाते हैं। कौन कौन से आ जाते हैं, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata, ये सारे इसमें आ जाते हैं। अभी नाम थोड़े अजीब लग रहे होंगे, एक एक करके पढ़ेंगे तो तुम लोगों को भी सारे याद हो जाएंगे।
एक इसमें एक्सेप्शन है, पता है, जो इकाइनोडर्मेटा हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है ना, उसमें रेडियल सिमेट्री होती है। अभी हम बायलेटरल सिमेट्री देख रहे थे, है ना, लेकिन सारे बायलेटरल सिमेट्री के बीच में एक ऐसा आ जाता है फाइलम जिसमें रेडियल सिमेट्री है, एक्सेप्शन है, वो है इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। कैविटी का मतलब क्या होता है? कैविटी का मतलब होता है बेटा स्पेस, एक ऐसी स्पेस जहाँ पे सारे ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ऐसी स्पेस को हम बोलते हैं कैविटी, ठीक है। नीतू और मनीषा क्लियर है? हमारी बॉडी में भी जो स्पेस है अंदर, उसी में एक स्पेस में ही सारे ऑर्गन्स प्रेजेंट है ना, एक प्रॉपर स्पेस है, प्रॉपर कैविटी है हमारे शरीर के अंदर। क्लियर है? ये हमारा एक कंसेप्ट मैप हुआ, ठीक है। हाँ संभावना, कैविटी का मतलब होता है बेटा स्पेस, ठीक है, क्लियर है। देखो सपोज मैं एक एग्जांपल से समझाती हूँ। ये हमारी बॉटल है, ठीक है, इसको एक एनिमल का शरीर समझ लो। अब अगर इसमें पानी अगर भरा हुआ है ना, तो पानी किसमें भरा हुआ है? इस बॉटल के अंदर कैविटी है, स्पेस है, उसके अंदर भरा हुआ है ये पानी। अगर इस बॉटल में बिल्कुल स्पेस नहीं होती तो वो होते एसीलोमेट, सबसे प्रिमिटिव। और अगर इस बॉटल में छोटे छोटे प्लास्टिक के टुकड़े भी होते अभी भी, तो उनको बोलते हैं हम सूडोसीलोमेट्स। और अगर एकदम खाली स्पेस है, एकदम खाली स्पेस है जिसमें पानी प्रॉपरली भरा जा सकता है, जैसे हमारे ऑर्गन्स आ जाते हैं, तो हम उनको बोलेंगे सीलोमेट्स, ठीक है। समझ में आ गया अभी? फॉल्स सीलोम का मतलब अश्विनी, जहाँ पे अभी भी सेल्स हैं, एक प्रॉपर खाली स्पेस नहीं है, उसमें भी फॉल्स है। सूडो का मतलब क्या होता है? फॉल्स, फॉल्स का मतलब क्या होता है? झूठा। मतलब क्या कि एक प्रॉपर स्पेस अभी भी नहीं है, थोड़े थोड़े सेल्स अभी भी वहां पे प्रेजेंट होंगे, ठीक है। बायलेटरल ग्रुप में क्यों है तो इकाइनोडर्मेटा? क्योंकि इसको किस बेसिस पे डिवाइड किया है? इसको सीलोमेट्स के बेसिस पे डिवाइड किया है ना। देखो हम एडवांसमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, हमने कैसे भी नहीं लिख रखा है इनको, हम एडवांसमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। पोरिफेरा से ज़्यादा एडवांस होगा सीलेंट्रेटा, उससे ज़्यादा टीनोफोरा, उससे ज़्यादा प्लेटीहेलमिन्थेस। ऐसे ही एडवांसमेंट के फॉर्म में हमने इनको जमा रखा है और हमने सीलोमेट्स को एक साथ रख रखा है, लेकिन सीलोमेट्स में इकाइनोडर्मेटा में रेडियल सिमेट्री होती है, एक एक्सेप्शन है, ठीक है। क्लियर हो गया सबको? सारे कंसेप्ट्स क्लियर हैं, डाउट्स क्लियर हैं? तो हम एक नई प्यारी सी टेबल की तरफ आ रहे हैं अभी। तो दो पार्ट्स में डिवाइड करना। क्लियर है?
ओके यस, चलो। सूडो मतलब पार्शियल कैविटी, हाँ बोल सकते हैं, सूडो मतलब फॉल्स कैविटी। चलो अब ये जो हमारी टेबल है ना, ये बहुत हेल्प करने वाली है हमें चीज़ों को समझने में बहुत ज़्यादा, क्योंकि अगर हम कंपेयर करके पढ़ेंगे, देखो मैं क्या कर सकती हूँ, मैं तो ये भी कर सकती हूँ कि एक कर एक एक करके सारे फाइलम्स पढ़ाना शुरू कर दूँ, लेकिन याद कैसे रहेंगे? याद तभी रहेंगे जब हम उन्हें कंपेयर करते हुए चलेंगे। हमारा बेसिक एम ये है कि हमें एग्जाम तक ये सब याद होना चाहिए, ठीक है। चलो ठीक है, दिख नहीं रहा है, देखो मैं बोलती जा रही हूँ ना, सब कुछ क्लियर होगा, ठीक है। प्यारी सी टेबल, प्यारी सी टेबल, पता है दीपशिखा एक बार समझ में आ जाएगी ना, और जब एग्जाम के टाइम से पहले तुम इसको रिवाइज करने बैठोगे तब यही टेबल तुम्हें बहुत प्यारी सी लगने वाली है, गारंटी दे रही हूँ मैं, क्योंकि इसी टेबल से तुम्हारा पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, ठीक है, इसीलिए मैंने इसे बोला है प्यारी सी। पवन सिंह दिख नहीं रहा है, देखो मैं बोलती जाऊंगी, ठीक है, मैं एक एक करके चीज़ें समझा रही हूँ, अभी थोड़ा सा वेट करो, मेरे ऊपर डिपेंड करो इस चीज़ को, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा, देखो हमने किस बेसिस पे कर रखा है हम ये देखते हैं। यहाँ लिखा फाइलम, फाइलम के बाद level of organisation, symmetry, coelom मतलब कैविटी, सेगमेंटेशन हमें पता है, डाइजेस्टिव सिस्टम है कि नहीं है, सर्कुलेटरी है कि नहीं है, रेस्पिरेटरी है कि नहीं है, और उसके क्या स्पेशल फीचर्स हैं। इस बेसिस पे ये टेबल हमने बना रखी है, ठीक है। याद रह जाएगा अश्विनी, यहाँ पे ध्यान से देखो सब याद रहेगा, ठीक है। चलो आ जाओ यहाँ पे। सबसे पहला, सबसे पहला हमारा था पोरीफेरा। सबसे पहला हमारा कौन सा है? पोरीफेरा। पोरीफेरा में मैंने क्या बताया? पोरीफेरा में होते हैं पोर्स। हम कैसे याद रखेंगे पोरीफेरा को? उसमें होते हैं पोर्स। अब ये सबसे प्रिमिटिव होता है तो सेलुलर होगा, सबसे प्रिमिटिव है तो सबसे पहले सेलुलर होगा, ठीक है। उसके बाद में सिमेट्री कैसी होगी? इसमें एसिमेट्रिकल था, सबसे प्रिमिटिव है इसीलिए सीलोम नहीं है, सेगमेंटेशन नहीं है, डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं है, सर्कुलेटरी नहीं है, रेस्पिरेटरी नहीं है, कुछ नहीं है इसमें, सबसे प्रिमिटिव है। डाइजेस्टिव सिस्टम वगैरह की हम बात ही क्यों कर रहे हैं भैया? सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, या तो ऑर्गन्स वगैरह कुछ नहीं बने, कुछ नहीं है इसमें। पोरीफेरा में तो कुछ याद नहीं रखना, कुछ नहीं है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। अब इसमें क्या डिस्टिंक्टिव फीचर्स हैं कि यहाँ पे बॉडी जो होती है ना उसमें पोर्स होते हैं और कैनाल्स होते हैं, ये तो मैंने पहले ही बता दिया था, ठीक है। क्या इसमें टफ था याद रखने में? पोरीफेरा यही तुम लोगों को पूरा याद हो गया। सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है इसलिए इसमें कुछ भी खास बात नहीं है, सबसे प्रिमिटिव है, पोर्स होते हैं, एग्जाम्पल होता है स्पॉन्जेस। इजी हो गया ना, कुछ भी याद नहीं रखना। चलो नेक्स्ट की तरफ बढ़े।
सीलेंट्रेटा। सीलेंट्रेटा है हमारा, यहाँ पे बड़ा बड़ा लिख देती हूँ, क्या है हमारा नेक्स्ट? सीलेंट्रेटा, जिसको हम बोलते हैं निडेरिया। अब इनको निडेरिया क्यों बोलते हैं? निडेरिया इसलिए बोलते हैं क्योंकि इनमें ना एक स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं नीडोब्लास्ट। नीडोब्लास्ट पता है कैसे सेल्स होते हैं? ये ना चुभने वाले सेल्स होते हैं, स्टिंगिंग सेल्स होते हैं, ठीक है। अब कोई भी एनिमी आता है ना तो ये उनको ऐसे स्टिंग कर लेते हैं नीडोब्लास्ट सेल्स से, तो एनिमी भाग जाता है। एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है, इसीलिए सीलेंट्रेटा को बोला जाता है निडेरियंस, क्योंकि इनमें होते हैं नीडोब्लास्ट, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े, आगे हमारा आता है, इसी को हम देखते हैं पहले लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इसमें सेलुलर से सिर्फ टिश्यू की तरफ आए हैं हम, ठीक है, और ज़्यादा ऑर्गन वगैरह अभी भी इसमें कुछ नहीं आया, हम सिर्फ टिश्यू की तरफ आए हैं। सिमेट्री हमने रेडियल देखी है, हमने बोला था रेडियल बायलेटरल से थोड़ी प्रिमिटिव होती है, तो रेडियल सिमेट्री। अभी भी सीलोम नहीं आया क्योंकि सीलोम तो भैया एस्केलमेंथिस में आने वाला था ना, मैंने बताया था। अभी भी इसमें सेगमेंटेशन नहीं है, डाइजेस्टिव सिस्टम भी इनकम्प्लीट है, सर्कुलेटरी भी नहीं है, रेस्पिरेटरी भी नहीं है, नीडोब्लास्ट होते हैं। मतलब इसमें हमें क्या याद रखना था, बस इतना सा याद रखना था कि इसमें टिश्यू लेवल आ गया है और रेडियल सिमेट्री आ गई है, बाकी तो कुछ आ ही नहीं रहा। स्पार्टन बाउंसर जा रहा है, अरे बाउंसर क्यों जा रहा है, क्या डाउट है, कंपेयर करते हुए चल रहे हैं बस। अभी यहाँ पे देखो एंड में ना वो बाउंसर सिक्सर हो जाएगा, ठीक है। चलो देखो अभी टीनोफोरा, नेक्स्ट क्या है, टीनोफोरा। टीनोफोरा में अभी भी टिश्यू है, ठीक है, रेडियल है, इसमें भी सिमेट्री एब्सेंट है, सेगमेंटेशन एब्सेंट है, digestive system incomplete, circulatory absent, ये भी एब्सेंट। कॉम्ब प्लेट्स होती हैं इसमें लोकोमोशन के लिए, मतलब चलने के लिए प्लेट्स प्रेजेंट होती हैं। ये एक स्पेशल फीचर आ जाता है हमारा किसका, टीनोफोरा का। क्या लिखा हुआ है, टीनोफोरा। टीनोफोरा निडेरिया के बाद में आया, उसमें स्पेशल क्या हुआ कि उसमें ऐसी प्लेट्स होती हैं, कुछ कॉम्ब प्लेट्स होती हैं चलने के लिए, लोकोमोशन के लिए, ठीक है। कोई डाउट है क्या? देखो यहाँ पे ध्यान दो, है ना, सब फालतू की बातें नहीं। चलो नेक्स्ट, हमने अभी तक क्या पढ़ा, सबसे पहले पॉरीफेरा प्रिमिटिव, उसके बाद में सीलेंट्रेटा निडेरिया जिसको हम बोलते हैं उसमें टिश्यू लेवल आएगा, टीनोफोरा में भी टिश्यू लेवल है, कुछ भी अभी तक खास नहीं आया हमारे पास, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है प्लेटी हेलमेंथिस। क्या आता है, प्लेटी हेलमेंथिस। अब प्लेटी हेलमेंथिस क्या होता है, प्लेटी हेलमेंथिस होता है फ्लैट वॉर्म। क्या होता है, फ्लैट वॉर्म। प्लेटी का मतलब होता है फ्लैट, हेलमेंथिस का मतलब होता है वॉर्म, ठीक है।
क्या डाउट हो रहा है? डाउट लिखकर भेजा करो, ठीक है? जो समझ में नहीं आ रहा है वो लिखकर भेजा करो ना, जिससे मेरे लिए इजी होगा। चलो, प्लेटी हेलमिन्थस का मतलब होता है एक फ्लैट वॉर्म, ठीक है? अब उसमें क्या क्या फीचर्स देखने को, अब देखो टिश्यू से भैया हम आ गए हैं थोड़े एडवांस की तरफ, हम आ गए हैं ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम लेवल की तरफ, ठीक है? कुछ नया आ गया है यहाँ पे, हम आ गए हैं ऑर्गन सिस्टम लेवल की तरफ और बायलेटरल सिमेट्री, अरे वाह देखो थोड़ा और एडवांसमेंट हो गया यहाँ पे, बायलेटरल सिमेट्री भी आ गई है, ठीक है? सीलोम अभी भी नहीं है, सेगमेंटेशन अभी भी नहीं है, डाइजेस्टिव भी नहीं है, सर्कुलेटरी भी नहीं है, रेस्पिरेटरी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या हुआ, सिर्फ ये कि अभी इसमें ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम लेवल आ गया है और बायलेटरल सिमेट्री आ गई है। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, फ्लैट बॉडी होती है और सकर्स प्रेजेंट होते हैं। जो सकर्स प्लेटी हेलमिन्थस में प्रेजेंट होते हैं ना, ये उसकी हेल्प से एक जगह पे स्टिक हो जाते हैं, ठीक है? क्या बताया मैंने, देखो सबसे पहले हमने पॉरीफेरा से शुरू किया था, पॉरीफेरा के बाद आए थे हम प्लेटीहेलमिन्थस की तरफ, ठीक है? यहाँ पे यार <laughs> डाउट हो रहा है, देखो सुनो सुनो मेरी बात यहाँ पे ध्यान से सुनो, ये चैप्टर थोड़ा रटने वाला है, ठीक है? इसको मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं इस रटने वाले चैप्टर भी को भी तुम लोगों को अच्छी तरह से समझा पाऊँ, ठीक है? तो यहाँ पे ध्यान दो, अभी से रिजल्ट मत देखो, ठीक है, कि याद हुआ कि नहीं, एक बार मेरे साथ साथ में चलो, फिर देखना जब हम एक एक फाइलम कंप्लीट करेंगे ना सब कुछ याद होगा, ठीक है? चलो यहाँ पे देखो, प्लेटीहेलमिन्थस के बाद हम आए एस्केलमिन्थस की तरफ। एस्केलमिन्थस को मैंने डबल स्टार मार्क करवाया था क्योंकि इसमें कैविटी आना शुरू हो गई थी, सूडोसीलोमेट्स थे ये, यहाँ पे एक कैविटी आना शुरू हो गई है, ठीक है? ऑर्गन सिस्टम लेवल है, बायलेटरल सिमेट्री है। अब ये तो ऑर्गन सिस्टम और बायलेटरल सिमेट्री ही चलेगा, बस इकाइनोडर्मेटा में अलग हो जाएगा वो, बाकी तो ऑर्गन सिस्टम और बायलेटरल ही चलने वाला है। अब कैविटी आनी शुरू हो गई है, ठीक है, सेगमेंटेशन एब्सेंट, लेकिन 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 एक चीज इसमें बहुत खास आई है कि यहाँ पे पहली बार हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया है कंप्लीट, ठीक है? ये एक नई चीज आ गई, बाकी ये भी एब्सेंट है, ये भी एब्सेंट है, ठीक है, कुछ भी नहीं है। एस्केलमिन्थस में हमारा नया चीज आ गया है, क्या आ गया है? हाँ, टेबल का पीडीएफ मिल जाएगा, ऐप में आपको सारा पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। नया हमारा आया एस्केलमिन्थस। एस्केलमिन्थस में एक नई चीज आ गई है जो कि है कैविटी एक नई बननी शुरू हो गई है, जिसको हमने बोला सूडोसीलोमेट। सूडोसीलोमेट्स का सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल, एक लौता एग्जाम्पल है एस्केलमिन्थस। और इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज आ गई, एक इंपॉर्टेंट चीज आ गई है इसमें कि भैया इसमें हो गया है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट। तो अगर हमसे पूछा जाएगा कि फर्स्ट ऐसा फाइलम जिसमें डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट देखा गया था, इनकम्प्लीट नहीं, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम देखा गया था, तो आंसर जाएगा एस्केलमिन्थस। ये क्वेश्चन आएगा सूडोसीलोमेट कौन सा फाइलम है, तो आंसर जाएगा एस्केलमिन्थस, ठीक है, क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं, कम here. Annelida, Annelida में पता है हमारा कौन आता है, प्यारी सी अर्थवॉर्म आती है हमारी एनालीडा में।
एनिलीडा की अगर बात करें तो मैंने क्या बोला था, अब सेम चलेगा, ऑर्गन सिस्टम चलेगा, बायलेटरल चलेगा। अब भैया आ गई है हमारी कैविटी, ठीक है, सूडोसीलोमेट से अब आ गए हैं हम सीलोमेट की तरफ, अब आ गई है हमारी प्रॉपर कैविटी और सेगमेंटेशन। चलो भैया एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, अर्थवॉर्म आई थी ना, इसका मतलब यहाँ पे सेगमेंटेशन भी प्रेजेंट है, डाइजेस्टिव सिस्टम तो हमारा यहाँ पे कंप्लीट था ही, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा यहाँ पे कंप्लीट ही था, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या कि यहाँ पे बेटा रेस्पिरेटरी और सर्कुलेटरी भी पहली बार प्रेजेंट हो गया है। क्या इंपॉर्टेंट आया हमारे एनालिडा में? सबसे पहली बात कैविटी आ गई है यहाँ पे प्रॉपर, एनालिडा में पहली बार कैविटी आ गई है प्रॉपर, और इसी में पहली बार आ गया है हमारा सर्कुलेटरी और रेस्पिरेटरी सिस्टम प्रॉपर, ठीक है। बेटा लाइकन किसी में आता नहीं है, लाइकन एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, मैंने कल बताया था ना आपको, आप नीतू जी आप कल वाला एक बार लेक्चर देखो, लाइकन हमारा सिम्बायोटिक रिलेशनशिप था, ठीक है। किसमें था? फंजाई और ब्लू ग्रीन एल्गी में था, ठीक है। फंजाई तो एक अलग ही किंगडम है पूरा, हम तो किंगडम एनिमेलिया पढ़ रहे हैं, ठीक है। Okay Manisha, Manisha, Neetu, lichen, lichen कहाँ से आ रहा है तुम लोगों के दिमाग में? अभी एनिमेलिया पढ़ रहे हैं तुम लोग, फंजाई के सिम्बायोटिक रिलेशनशिप की तरफ जा रहे हो। उस वो हमने फंजाई और ब्लू ग्रीन एल्गी का एक रिलेशनशिप पढ़ा था, उस रिलेशनशिप को लाइकन बोला था ना बाबा। एनिमेलिया पे फोकस करो, अभी तुम लोग फोकस इधर उधर बिगाड़ते हो यार। चलो यहाँ देखो, अब हम आ रहे हैं आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा में बेटा आते हैं सारे इंसेक्ट्स अपन के, ठीक है। आर्थ्रोपोडा में आते हैं सारे इंसेक्ट्स, इसमें भी organ system level bilateral same कहानी जपनी है। सीलोमेट्स तो अब तो सारे ही सीलोमेट्स होंगे, क्योंकि अब हम पीछे की तरफ तो जाएंगे नहीं, है ना। थैलोफाइटा है लाइकन, क्या कर रही हो? संभावना नहीं, थैलोफाइटा में नहीं आया था। लाइकन एक रिलेशनशिप है, लाइकन है ब्लू ग्रीन एल्गी और उनकी रिलेशनशिप थी यार। पूरी डेफिनेशन लिख कर दे दी है पीयूष जोशी जी ने, ठीक है। कल का ही प्रॉब्लम था ना, तो हम एंड में डिस्कस करेंगे, अभी प्लीज इस पे फोकस करो। देखो अब सेगमेंटेशन इसमें भी प्रेजेंट होगा, ठीक है। Digestive system complete, respiratory present, circulatory present. एक बार एडवांसमेंट हुआ तो वो एडवांसमेंट चलता ही जाएगा ना। अब देखो आर्थ्रोपोडा का ना एक इंपॉर्टेंट बताती हूँ। आर्थ्रोपोडा में हमारा आता है कॉकरोच, और आर्थ्रोपोडा का मतलब होता है, क्या होता है? देखो आर्थ्रोपोडा, ये ट्रिपल स्टार वाला पॉइंट बताने वाली हूँ मैं, ध्यान से सुनो। आर्थ्रोपोडा का मतलब होता है जॉइंटेड अपेंडेजेस। जॉइंटेड अपेंडेजेस के मतलब क्या होता है? जॉइंटेड अपेंडेजेस का मतलब होता है जुड़े हुए पैर, जुड़े हुए हाथ पैर, ठीक है। देखो कैसे, जब अगर मैंने कॉकरोच को ऐसे उल्टा कर दिया तो उसके अगर हम पैर देखेंगे तो वो ऐसे दिखेंगे जो जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर होता है, ये स्टार मार्क वाला फीचर है आर्थ्रोपोडा का। सारे इंसेक्ट्स के जो पैर होते हैं ना, जो हाथ पैर होते हैं, वो इस तरह से जुड़े हुए होते हैं। आर्थ्रोपोडा का मतलब ही जॉइंटेड अपेंडेजेस होता है, ये ध्यान रखना। ये क्वेश्चन आया है, क्या क्वेश्चन आया था पता है कि दो बच्चे गार्डन में खेल रहे हैं, उनने एक इंसेक्ट को देखा, अब उसको कैसे कंफर्म करेंगे वो कि वो आर्थ्रोपोडा है कि नहीं है, कैसे कंफर्म करेंगे कि वो इंसेक्ट है कि नहीं है? ऐसे कंफर्म करेंगे कि उसमें जॉइंटेड अपेंडेजेस होंगे, ठीक है। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप लाइकन बेटा फंजाई में था। पीयूष जोशी जी आप एसएससी की प्रिपरेशन करने आए हैं, फुल फॉर्म अभी पूछ रहे हैं तो कैसे काम चलेगा? आपको स्टार्टिंग से प्रिपरेशन करनी है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम आते हैं मोलस्का की तरफ। मोलस्का में आ, हमारा कौन सा आ जाएगा? हमारा मोलस्का में स्नेल आ जाएगा, ठीक है। स्नेल जो हमें गार्डन में छोटे छोटे से प्यारे से स्नेल्स दिखते हैं ना, वो आ जाते हैं। अभी भी ऑर्गन सिस्टम, अभी भी बायलेटरल कैविटी, सीलोमेट। यहाँ पे सेगमेंटेशन एब्सेंट हो जाता है यार, यहाँ पे सेगमेंटेशन नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में ये भी कंप्लीट, ये भी प्रेजेंट, ये भी प्रेजेंट, सब होता ही जाएगा ना, हम एडवांस से प्रिमिटिव की तरफ जाएंगे ही नहीं। अब यहाँ पे क्या होता है, इसका एक इंपॉर्टेंट फीचर ये होता है कि यहाँ पे एक शेल प्रेजेंट होता है। हम स्नेल की बैक पे एक शेल देखते हैं ना, वो सारे मोलस्कन्स का फीचर होता है, ठीक है। चलो हाँ श्रद्धा, सारे इंसेक्ट्स, आर्थ्रोपोडा हमारा सबसे बड़ा फाइलम है, इसीलिए सारे इंसेक्ट्स, इतनी सारी वैरायटी इंसेक्ट्स की सारे के सारे आते हैं हमारे आर्थ्रोपोडा में, सबसे बड़ा फाइलम है ये, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। मोलस्का हमने पढ़ लिया। इकाइनोडर्मेटा की अगर हम बात करें तो इकाइनोडर्मेटा का स्टार एनिमल पता है कौन है? वो है हमारी स्टार फिश। और स्टार फिश हमने रेडियल सिमेट्री में पढ़ी थी ना, जब हम इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज पढ़ रहे थे, यहाँ पे रेडियल सिमेट्री आई थी। ऑर्गन सिस्टम है, सीलोमेट्स हैं, एब्सेंट है यहाँ पे भी सेगमेंटेशन, लेकिन ये तीनों कंप्लीट हैं, वही की वही कहानी रट रहे हैं। अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट होता है कि यहाँ पे एक वाटर वेस्कुलर सिस्टम होता है, ठीक है। वाटर वेस्कुलर सिस्टम एक इम्पोर्टेंट फीचर है इकाइनोडर्मेटा का, ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे आ जाओ फटाफट से। हेमिकॉर्डेटा की अगर हम बात करेंगे तो हेमिकॉर्डेटा में organ system level bilateral same कहानी है यार, कैविटी प्रेजेंट होती है, सेगमेंटेशन एब्सेंट होता है, ये कंप्लीट, ये प्रेजेंट, ये प्रेजेंट, सब कुछ, ठीक है। लेकिन हेमिकॉर्डेटा।
में ना कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम बाद में देखेंगे जब मैं फाइलम पढ़ाऊंगी कि उसमें कुछ नए टर्म्स आएंगे, जैसे प्रोबोसिस, जैसे कॉलर, जैसे ट्रंक। अभी घबराओ मत, सारे फाइलम्स में अपन वो कवर करेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसमें बस यही इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि उसमें आ जाते हैं प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक। अभी टर्मिनोलॉजी से डरना नहीं है। अब कॉर्डेटा आ जाता है जिसमें हम आते हैं, सबसे एडवांस हमारा कॉर्डेटा, जिसमें ऑर्गन सिस्टम लेवल बायलेटरल, फिर से वही कहानी, सीलोमेट्स होंगे, सेगमेंटेशन बेटा प्रेजेंट होता है, ठीक है। उसके बाद में ये कंप्लीट, ये प्रेजेंट, ये प्रेजेंट, सब कुछ। नई चीज़ क्या आ जाएगी पता है? नई चीज़ इसमें आ जाएगी नोटोकॉर्ड। अब मैम नोटोकॉर्ड क्या होता है? नोटोकॉर्ड बताऊं क्या होता है? कॉर्डेटा में नोटोकॉर्ड एक स्पेशल फीचर है। नोटोकॉर्ड क्या होता है अब हम वो समझने जा रहे हैं। पूरा अटेंशन यहाँ पे, पूरा ध्यान यहाँ पे। अगर ये ऑर्गेनिज्म है ना, तो ऑर्गेनिज्म के बैक में ना ऐसी एक कार्टिलेजिनस स्केलेटल रॉड होती है, एक रॉड जैसी होती है, कार्टिलेजिनस रॉड होती है, उसको हम बोलते हैं नोटोकॉर्ड, जो हेल्प करती है सपोर्ट में। सारे मसल्स इससे अटैच्ड होते हैं। जो हमारी वर्टिब्रल कॉलम है ना, जो हमारी रीढ़ की हड्डी है, वो नोटोकॉर्ड से ही बनी हुई है, पता है। नोटोकॉर्ड ही आगे जाके वर्टिब्रल कॉलम बनाता है। ये इंपॉर्टेंट फीचर है किसका? कॉर्डेटा का। सारे कॉर्डेट्स में क्या होती है? नोटोकॉर्ड, नोटोकॉर्ड, इसीलिए इसको बोलते हैं कॉर्डेटा। इसीलिए इस फाइलम को क्या बोलते हैं? कॉर्डेटा बोलते हैं। उनमें ऐसी एक रॉड जैसी प्रेजेंट होती है, ठीक है। मनीषा, मैं साइंस की स्टूडेंट नहीं हूँ, समझ कैसे आएगा? मैं सबसे इजी टर्म्स में समझा रही हूँ आपको। जो भी डाउट है ना आप वो यहाँ पे लिखो, मैं सारे डाउट्स आपके क्लियर करूंगी, ठीक है। देखो फटाफट से यहाँ पे अब हमें सारे फाइलम्स कवर करने हैं, ठीक है। सबसे पहले आ जाता है हमारा पोरीफेरा। सबसे पहले हमारा क्या आ रहा है? पोरीफेरा। अब इसमें वही कंसेप्ट हम आप दोहराने वाले हैं, organisms with holes, yes exactly, non motile animals, है ना। ये क्या होते हैं? देखो ये एक मैंने डायग्राम यहाँ पे बना रखा है। अब ये जो डायग्राम है ना, इसमें स्पॉन्ज है, ठीक है। ये क्या है? स्पॉन्ज। ये एक जगह अटैच्ड है, मतलब ये चल नहीं सकता, ये एक नॉन मोटाइल है, ठीक है। तो यहाँ पे नॉन मोटाइल, इसका स्टार और आ, मैं यहाँ पे सारे स्टार एनिमल्स के नाम लिख दूंगी, ठीक है, जिनको हमें इमेजिन करके पूरा काम करना है। पोरीफेरा में आ जाएंगे स्पॉन्जेस। स्पॉन्जेस से आप याद रखोगे ये वाला डायग्राम, ये होते हैं एक जगह से अटैच, तो ये ऑर्गेनिजम्स होते हैं होल्स वाले, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद में these are covered with a hard outer layer और स्केलेटन। बाहरी परत जो होती है वो बहुत कठोर होती है, ठीक है। बाहरी परत क्या होती है? बहुत कठोर होती है स्पॉन्जेस की।
दिमाग में एक स्पॉन्ज को ऐसे इमेजिन करते जाओ, ठीक है। उसके बाद में these are mainly found in marine habitats, पानी में मिलते हैं, ठीक है। स्पॉन्जेस कहाँ मिल रहे हैं? मेनली पानी में मिल रहे हैं, एक्सक्लूसिवली नहीं, मेनली। ज़्यादातर जो एनिमल्स इस फाइलम में आते हैं वो मिलते हैं हमें पानी में। उसके बाद में एग्जाम्पल्स, ये तीनों एग्जाम्पल्स एनसीईआरटी के हैं, याद रखने हैं। क्या? ऐसे स्पॉन्ज, ऐसे साइकॉन, ठीक है, याद रखेंगे। स्पॉन्जिला, स्पॉन्जिला तो हमें याद रहेगा ही। यूप्लेक्टिला, क्या? यूप्लेक्टिला, ठीक है। सब लोग यहाँ पे ध्यान दो। चलो क्या पढ़ा हमने पोरिफेरा में, फटाफट से रिवाइज करते हैं, ज्यादा टाइम नहीं है। पोरिफेरा मतलब ऑर्गेनिजम्स जिनमें होल्स, जिनमें पोर्स प्रेजेंट होते हैं, ये एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर पाते, इसलिए इनको बोलते हैं गतिहीन जानवर, या बोलते हैं इनको organisms which are non motile. उसके बाद इनकी जो सरफेस होती है वो हार्ड लेयर से कवर्ड होती है, ठीक है। उसके बाद में ये पानी में मिलते हैं, मरीन हैबिटेट्स में मिलते हैं। एग्जाम्पल्स क्या हैं? एग्जाम्पल साइकॉन, स्पॉन्जिला और यूप्लेक्टिला। दो तीन बार इन एग्जाम्पल्स को पढ़ोगे याद रह जाएंगे। एस से साइकॉन, एस से स्पॉन्ज, ठीक है, इस तरह से याद रखना, और यूप्लेक्टिला। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है सीलेंट्रेटा या निडेरिया। निडेरिया क्यों बोला था? क्योंकि इनमें प्रेजेंट थे, क्या प्रेजेंट थे? नीडोब्लास्ट प्रेजेंट थे। अगर हम हमारे कंसेप्ट मैप से देखें तो उसमें हमें ये पता चला था कि ये थोड़ा सा एडवांस हो गया था, टिश्यू लेवल आ गया था, बाकी सबका सब बर्बाद था यहाँ पे भी, ठीक है। तो these are animals living in water. Coelenterata भी जो होते हैं ना, सीलेंट्रेटा का स्टार एनिमल, सीलेंट्रेटा का स्टार एनिमल है जेलीफिश। जेलीफिश से हम याद रखेंगे। जेलीफिश कहाँ मिलती है? पानी में मिलती है, इसीलिए एनिमल्स लिविंग इन वाटर। इनके शरीर में कैविटी, लेकिन ये वो वाली कैविटी नहीं है, इसको सीलोम से कंफ्यूज मत करना, ठीक है। टू लेयर ऑफ सेल्स होते हैं इसमें, ठीक है। कितनी लेयर होती हैं? टू लेयर्स होती हैं। Some live in colonies like corals, जैसे कोरल्स होते हैं ना, ऑस्ट्रेलिया के पास में ग्रेट बैरियर रीफ है एक, सुंदर से कोरल्स होते हैं, कोरल रीफ्स होती हैं, वो आती हैं सीलेंट्रेटा में, ठीक है। वो ग्रुप में रहती हैं, लेकिन कुछ अकेले भी रहते हैं, जैसे कि हाइड्रा, ठीक है। हाइड्रा करके कुछ एनिमल्स होते हैं जो अकेले भी रहते हैं, ठीक है। उसके बाद में क्या एग्जाम्पल्स हो गए? Sea anemone, hydra, jellyfish. Jellyfish star animal था, ठीक है। आफरीन, देखो डीप इतना आता है, बिल्कुल आएगा, यहाँ से सीधे उठकर क्वेश्चन पता है कैसा आएगा, नीडोब्लास्ट आर प्रेजेंट इन, तो तुम्हें नीडोब्लास्ट से क्या याद आएगा? हाँ मैम ने बताया था कि सीलेंट्रेटा को निडेरिया भी बोलते हैं, इसलिए उसमें नीडोब्लास्ट थे, तो तुम आंसर दे पाओगे ना। आंसर देने के लिए तुम्हें पूरा समझना जरूरी है, डॉट्स दिमाग में क्लियर होने चाहिए, तभी आंसर दे पाओगे। कितना रटने वाले हो यार, मैं उन्हीं को क्लियर कर रही हूँ, ठीक है।
चलो फटाफट से, सीलेंट्रेटा को हम निडेरिया भी बोलते हैं। मेहनत करने से मत कतराओ यार कि इतना डीप आएगा, हमें कोई भी पॉइंट छोड़ना नहीं है, एक एक क्वेश्चन हमें आना चाहिए, ठीक है। चलो एनिमल्स लिविंग इन वाटर, ठीक है। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या क्या पॉइंट्स हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट सबसे पहला वाला पॉइंट कि ये पानी में मिलते हैं, कुछ कॉलोनीज में मिलते हैं जैसे कोरल्स, और कुछ अकेले भी मिलते हैं जैसे हाइड्रा। एग्जाम्पल्स याद रखेंगे, सी एनिमोन, हाइड्रा और जेलीफिश। जेलीफिश हमारा स्टार एनिमल है। आफरीन मैम इतना नीट में आता है, बेटा इतना नीट में नहीं आता, नीट में और डिटेल में आता है, क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी खोल के देखना उतना आता है, ठीक है। चलो प्लेटी हेलमिन्थस की अगर बात करें तो प्लेटी हेलमिन्थस पता है क्या होते हैं, ऐसे फ्लैट वॉर्म्स होते हैं। प्लेटी का मतलब होता है फ्लैट और हेलमिन्थस का मतलब होता है वॉर्म, ठीक है। तो जो सारे फ्लैट वॉर्म्स होते हैं इनका शरीर एकदम ऐसे चपटा होता है, जैसे ये डायग्राम बना होता है ना वैसा चपटा शरीर होता है, प्लेटी हेलमिन्थस फ्लैट वॉर्म, ठीक है। ये बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं। अब कैसे होते हैं तुम खुद ही बता सकते हो। बायलेटरल मतलब एक प्लेन से हमने काट दिया, दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, बायलेटरली सिमेट्रिकल, ठीक है। ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। जर्म लेयर्स में मैंने टर्मिनोलॉजीज में बताया था ना, टर्मिनोलॉजीज में मैंने क्या बताया था, ट्रिप्लोब्लास्टिक, डिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब तीन लेयर, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, बीच में sandwich, mesoderm. Triploblastic, flat worms, बिल्कुल फ्लैट, प्लेटीहेलमिन्थस का मतलब ही फ्लैट वर्म्स होता है। No true internal body cavity, बिल्कुल यार हमें तो ये पता ही था ना, एस्केलमिन्थस में आ रही थी हमारी कैविटी, वो भी फॉल्स कैविटी। उससे पहले के जो सारे स्टार्टिंग वाले थे उनमें तो कोई कैविटी नहीं थी, ये क्या बात बताने की हुई, ये तो हमें ऑलरेडी पता है, ठीक है। आइदर फ्री लिविंग और पैरासिटिक, ये या तो फ्री लिविंग होते हैं और पैरासिटिक होते हैं। या अब जो भी मुझसे ये बोल रहा था कि इतना डीप में नहीं आता है, क्वेश्चन सुनो जो आया है एसएससी में, क्वेश्चन आया था कि कौन से ऐसे एनिमल्स होते हैं जो फ्री लिविंग प्लेटीहेलमिन्थस होते हैं। अब तुम्हें अगर प्लेटीहेलमिन्थस के बारे में ही नहीं पता होगा तो तुम आंसर नहीं दे पाओगे। क्वेश्चन यही आया था, फ्री लिविंग कौन से प्लेटीहेलमिन्थस होते हैं, तो आंसर क्या था, प्लेनेरिया। यहीं से क्वेश्चन आया था बेटा, प्लेनेरिया एक एग्जाम्पल है हमारा प्लेटीहेलमिन्थस का, ठीक है। फ्री लिविंग होता है, ठीक है, किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होता है, पैरासिटिक नहीं होता। ये क्वेश्चन आया था, क्या ये तुमसे बन पाता अगर तुम इतना डिटेल में नहीं पढ़ते तो? नहीं बन पाता, ठीक है। चलो आ जाओ यहाँ पे, क्या है फ्री लिविंग अगर होंगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा क्लियर कर देती हूँ, फ्री लिविंग प्लेनेरियंस, लेकिन अगर पैरासिटिक होंगे, किसी के ऊपर चिपक के रहेंगे, किसी ऑर्गेनिज्म के ऊपर अगर डिपेंडेंट रहेंगे तो लिवर फ्लूक। और एक और एग्जाम्पल टेपवर्म, ये इसके तीन एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। प्लेटीहेलमिन्थस में हमने क्या पढ़ा, दोबारा समझते हैं। सबसे पहले बायलेटरली सिमेट्रिकल हैं ये, ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं ये, फ्लैटवर्म्स इन्हें बोला जाता है, कैविटी इनमें होती नहीं है। आइदर फ्री लिविंग हो सकते हैं या पैरासाइट के फॉर्म में हो सकते हैं। फ्री लिविंग प्लेनेरिया क्वेश्चन आया है प्रीवियस ईयर, दो, दो साल पहले ही आया है।
या फिर पैरासिटिक हो सकते हैं, जिसका एग्जाम्पल है लिवर फ्लूक, और एक और एग्जाम्पल टेपवर्म, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नीमाटोडा। अब ये नीमाटोडा तो हमने वहां पढ़ा ही नहीं था बेटा, नीमाटोडा ही है जिसको एस्केलमेंथस बोला है, ठीक है। नीमाटोडा का दूसरा नाम है एस्केलमेंथिस, और एस्केलमेंथिस क्यों इंपॉर्टेंट था? क्योंकि यहाँ पे आ गया था सूडोसीलोमेट। सूडोसीलोम का एकमात्र एग्जाम्पल हमारा था ये, ठीक है। नीतू सिंह, हमें थोड़ी पता है एग्जाम में क्या आएगा क्या नहीं, इसीलिए सारे टॉपिक्स पढ़ने होंगे। जो मैं पढ़ाती जा रही हूँ ना, तुम मेरे साथ में रहो ना, मेरे साथ साथ में मेहनत करते जाओ। हम यहाँ पे हैं ना तुम्हें बताने के लिए क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, तुम क्यों परेशान हो रहे हो बच्चे? बस यहाँ पे ध्यान दो, हमारे साथ मेहनत करते जाओ, ठीक है। चलो, यहाँ पे भी बायलेटरल सिमेट्री, बिल्कुल अब बायलेटरल सिमेट्री की शुरुआत हो चुकी है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है। अब यहाँ पे फ्लैट बॉडी नहीं होती है, यहाँ पे आ गया है सिलेंड्रिकल बॉडी, ठीक है। जो वॉर्म्स होती है ना, यहाँ पे अब सिलेंड्रिकल बॉडी आ गया है, अब यहाँ पे फ्लैट बॉडी नहीं है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था, ठीक है। यहाँ पे टिश्यूज हैं, ठीक है, अभी तक रियल ऑर्गन्स नहीं आए हैं। सूडोसीलोम सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिपल स्टार पॉइंट था इसका, एस्केलमेंथिस एक मात्र एग्जाम्पल है सूडोसीलोमेट्स का। अब अब एक बीमारी होती है, ठीक है मैम, सब याद करते जाएंगे ना, हाँ यहाँ पे सब याद करते जाओ, ठीक है। लीच किस किंगडम में आता है बेटा? लीच एक वॉर्म है ना, लीच किस में आएगा? लीच एनिमेलिया में ही तो आएगा। चलो, एलिफेंटियासिस, एलिफेंटियासिस का मतलब होता है हाथी पांव की बीमारी। हाथी पांव की बीमारी जिसमें पैर बहुत सूज जाता है। पैर जो सूज जाता है ना, हम बाद में डिजीजेस में पढ़ेंगे कि वो फिलैरियल वॉर्म की वजह से सूजता है, और वो जो फिलैरियल वॉर्म है ना वो एनीमाटोडा एस्केलमिन्थिस में आती है। तो ये एक एग्जाम्पल हो गया फिलैरियल का, ठीक है। राजस्थान से प्रणाम, बिल्कुल प्रणाम प्रकाश कुमार जी। चलिए, वॉर्म इन इंटेस्टाइन, जो राउंड वॉर्म्स इंटेस्टाइन में देखने को मिलती है ना, वो भी इसमें आती हैं, एस्कैरिस विचेरिया, ठीक है। ये इसके एग्जाम्पल्स हो गए। क्या बताया एस्केलमेंथिस में क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे? सबसे पहले बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है। मैम टीनोफोरा छूट गया, आफरीन टीनोफोरा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में आएगा सिर्फ मैं वो पढ़ाती जा रही हूँ, ठीक है। फटाफट से यहाँ पे ध्यान दो। नीमाटोडा बायलेटरली सिमेट्रिकल था, ट्रिप्लोब्लास्टिक था, यस मैम। सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, फ्लैट बॉडी नहीं होती है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे टिश्यूज होते हैं, रियल ऑर्गन्स अभी भी प्रेजेंट नहीं है, सूडोसीलोमेट्स होते हैं, ये ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी। उसके बाद में एलिफेंटियासिस, जो हाथी पाँव की बीमारी होती है, जो फिलैरियल वॉर्म्स की वजह से होती है, वो इनकी वो इसमें आते हैं। वॉर्म्स इन स्मॉल इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन, वो इसमें आते हैं। एस्कैरिस विचेरिया, ये इसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
Hi Aditi, good afternoon. चलो आगे हमारा आता है एनालिडा और हमारा इसका स्टार एनिमल है अर्थवॉर्म। हमारी प्यारी सी अर्थवॉर्म जो होती है वो इसका स्टार एनिमल है, इसी को याद करके हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये रही हमारी अर्थवॉर्म, इसमें हमें सेगमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। सेगमेंटेशन सबसे पहले आता है एनालिडा में, ठीक है। देखो एनालिडा में अगर ये आ रहा है तो बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है, ट्रिप्लोब्लास्टिक, बिल्कुल ट्रू बॉडी कैविटी। अरे वाह, यहाँ पे आ गई है हमारी ट्रू बॉडी कैविटी, सेगमेंटेशन बिल्कुल ठीक है। लीचेस किसी ने पूछा था ना, किंगडम एनिमेलिया ही था, फाइलम एनालिडा था, ठीक है। अर्थवॉर्म, लीचेस, नेरीज हो जाते हैं हमारे एनालिडा के एग्जाम्पल, ठीक है। चलो क्या बताया मैंने, Annelida bilaterally symmetrical, triploblastic, true body cavity यहाँ पे आ गई है, सेगमेंटेशन भी यहाँ पे आ गया है। एक बात बताओ, मैंने तुम लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था हमारे कंसेप्ट मैप में एनालिडा से रिलेटेड, क्या तुम लोगों को याद है? प्यारी नहीं बोलिए मैम अर्थवॉर्म को, अरे इतना प्यारा सा तो क्रिएचर है यार, इतने प्यारे प्यारे से क्रिएचर्स होते हैं। चलो ये बताओ, एनालिडा में एक स्पेशल फीचर मैंने कंसेप्ट मैप में बताया था, क्या बताया था? देखो एनालिडा में ये प्रेजेंट था सेगमेंटेशन, उसके बाद में सर्कुलेटरी और रेस्पिरेटरी पहली बार एनालिडा में आ रहे थे। रिवाइज करते हुए चलो, एस्केलमिन्थिस में पहली बार डाइजेस्टिव कंप्लीट हो रहा था, ठीक है। क्लियर है? यहीं से क्लियर करते हुए चलना है, ठीक है। हम कहाँ थे? हम थे हमारे एनालिडा पे। एनालिडा हमने पढ़ लिया। Arthropoda, probably the largest group of animals. Arthropoda जिसके पास होते हैं जॉइंटेड अपेंडेजेस। क्या होते हैं बेटा? जॉइंटेड अपेंडेजेस। जॉइंटेड अपेंडेजेस का मतलब होता है जॉइंटेड अपेंडेजेस, या हम उनको बोल सकते हैं लिम्स। ये सबसे इंपॉर्टेंट फीचर था हमारे आर्थ्रोपोडा का। इसमें सारे इंसेक्ट्स आते हैं, इसीलिए ये सबसे ज़्यादा बड़ा फाइलम होता है, ठीक है। चलो उसके बाद में यहाँ आ जाओ, बायलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, ये भी सेगमेंटेड होते हैं। अब इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पता है क्या है जिससे क्वेश्चन आया है, ध्यान दो यहाँ पे, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। देखो हमारे शरीर में क्या होता है कि जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनमें खून बहता है ना, ऐसे खुले में थोड़ी ना फैला हुआ है खून, ब्लड वेसल्स में होता है, इसीलिए हमारा क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। इनकी अगर बात करें ना तो इनमें पूरी कैविटी में खून फैला हुआ है, पूरी कैविटी में ब्लड फैला हुआ है, प्रॉपर ब्लड वेसल्स ही नहीं है, इसीलिए इनको बोला ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम वाले organisms. Blood does not flow in well defined blood vessels, open circulatory system होता है, स्टार मार्क वाला पॉइंट है, ठीक है।
चलो उसके बाद में हमारा आता है सीलोमिक कैविटीज, ब्लड फिल्ड, बिल्कुल, क्योंकि ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं है। जॉइंटेड इसमें लेग्स होते हैं और इसमें सारे इंसेक्ट्स आ जाते हैं, भले prawns, butterflies, house flies, spiders, scorpions, सब आ जाते हैं हमारे आर्थ्रोपोडा में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे आता है हमारा मोलस्का। मोलस्का का हमारा स्टार एनिमल है स्नेल। मोलस्का का स्टार एनिमल कौन है? स्नेल है। बायलेटरल सिमेट्री, बिल्कुल। यहाँ पे लिटिल सेगमेंटेशन होता है, ज़्यादा सेगमेंटेशन, एक प्रॉपर सेगमेंटेशन देखने को नहीं मिलता है, लेकिन एक थोड़ा सा लिटिल सेगमेंटेशन हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। सीलोमिक कैविटी यहाँ पे होती है लेकिन थोड़ी सी रिड्यूस होती है, इसको याद मत रखो, बस इतना याद रखो कि अब सीलोमेट शुरू हो चुके हैं एस्केलमिन्थस के बाद से, ये भी सीलोमेट है, ठीक है। उसके बाद ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, ये हमने समझा था, ठीक है। ओपन सर्कुल <laughs> दीपशिखा, ठीक है, अब मैं किसी चीज़ को प्यारा नहीं बोलूँगी, ठीक है। Open circulatory system, open circulatory system यहाँ पे होता है। उसके बाद में यहाँ पे किडनी लाइक एक ऑर्गन भी होता है एक्सक्रीशन के लिए, ठीक है। अब फुट भी होता है इनका मूविंग अराउंड के लिए। एग्जाम्पल्स काइटन, ऑक्टोपस, पाइला, उनियो, ये सारे एग्जाम्पल्स हम याद रखेंगे। क्या? काइटन, ऑक्टोपस, पाइला और उनियो, ठीक है। फ्रॉग एम्फीबिया है, संभावना, यस फ्रॉग बिल्कुल एम्फीबिया है, ठीक है। यहाँ तक सब क्लियर है। आगे के देखते हैं हम फाइलम, सब क्लियर है सब कुछ। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे आ जाता है हमारा इकाइनोडर्मेटा और इसका हमारा जो स्टार एनिमल है वो है स्टार, स्टारफिश। स्टारफिश है हमारा स्टार एनिमल। इकाइनोडर्मेटा का मतलब क्या होता है? ऐसे एनिमल्स जिनका जो स्किन है ना वो स्पाइनी होता है। स्पाइनी मतलब चुभने वाला जिनका स्किन होता है वो आते हैं इसमें। इकाइनोस का मतलब होता है हेजहॉग। हेजहॉग एक ऐसा जानवर होता है जिसकी स्किन पे ना स्पाइन्स प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं इकाइनोडर्मा। ये शूल चर्मी, जिनकी स्किन पे शूल होते हैं, स्पाइनी होती है, ठीक है। चलो उसके बाद में स्पाइनी स्किन, ठीक है। दीज आर एक्सक्लूसिवली, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि these are exclusively free living marine, ठीक है। एक्सक्लूसिवली मतलब ये पानी के बाहर मिलेंगे ही नहीं तुमको कहीं पे, पानी में ही मिलेंगे सिर्फ, ठीक है। ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, सीलोमिक कैविटी होती है। Hard calcium carbonate structures they use as skeletons. इनमें हार्ड कैल्शियम कार्बोनेट के स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको ये स्केलेटन की तरह यूज करते हैं। एग्जाम्पल्स एनाइडन, होलोथूरिया, एकाइनस, एस्टेरियास। बेटा एस्टेरियास पता है क्या है? एस्टेरियास है हमारी स्टारफिश। एस्टेरियास क्या है हमारी?
स्टारफिश ही तो है हमारी एस्टीरियस, ठीक है। चलो उसके बाद में आगे सम बढ़ते हैं हम, आगे आ जाता है हमारा प्रोटोकॉर्डेटा। अब यहाँ पे मैंने बताया था कि इसमें इम्पॉर्टेंट फीचर्स आ जाते हैं जो आ जाते हैं हमारे प्रोबोसिस। क्या एक नया टर्म लेकर आई हूँ मैं, प्रोबोसिस। ये प्रोबोसिस है और एक कॉलर भी मिलती है। क्या मिलती है? एक कॉलर वाला जानवर है ये, ये कॉलर है और ये पूरी इसकी ट्रंक है। क्या है? ट्रंक। ये तीन पॉइंट्स याद रखो, ठीक है। अगर हम प्रोटोकॉर्डेटा की बात करेंगे तो वहां पे हमें तीन चीजें याद रखनी है। क्या? सबसे पहला प्रोबोसिस, कॉलर और trunk. Examples are too tough to remember. यार एग्जाम्पल्स ना थोड़े से तुम्हें दो तीन बार पढ़ने पड़ेंगे तो अपने आप याद आ जाएंगे, ठीक है, अपने आप याद हो जाएंगे। थोड़ा उसमें तो मेहनत करनी पड़ेगी यार, अब ऑर्गेनिजम्स के नाम ही अजीब हैं, उसमें मैं क्या <laughs> समझाऊँ, ठीक है। चलो प्रोटोकॉर्डेटा बायलेटरली सिमेट्रिकल बिल्कुल, ट्रिप्लोब्लास्टिक बिल्कुल, सीलोम बिल्कुल। न्यू फीचर इसमें आ गया है कि इसमें आ जाती है नोटोकॉर्ड, ठीक है, इसमें क्या आ जाती है? नोटोकॉर्ड आ जाती है इसमें, ठीक है। उसके बाद में नोटोकॉर्ड क्या होती है, यहाँ पे भी वही लिखा है, long rod like support structure होता है ये, ठीक है। चलो ठीक है, अब ये क्या करता है, provides a place for the muscles to attach. ये जो नोटोकॉर्ड थी ना, ये प्रोवाइड करती है एक स्ट्रक्चर अटैच होने के लिए, ठीक है। अब, अब क्या, अब इसमें एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं यहाँ पे, बैलेनोग्लॉसस, हर्डमेनिया और एम्फियोक्सिस। ये जो डायग्राम है ना बेटा, ये है डायग्राम बेलेनोग्लॉसस का। किसका एग्जाम्पल है? बैलेनोग्लॉसस, सैकोग्लॉसस, बैलेनोग्लॉसस, बिल्कुल ठीक है। चलो बैलेनोग्लॉसस और हर्डमेनिया, एम्फियोक्सिस इसके एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं वर्टिब्रेटा की, देखो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा, तो देखो कॉर्डेटा जो होते हैं ना, कॉर्डेटा दो पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं। कौन से पार्ट्स में? एक हो जाता है हमारा प्रोटोकॉर्डेटा और एक आ जाता है हमारा वर्टिब्रेटा। अब इनके क्या मतलब हैं? देखो कॉर्डेटा मतलब जिसके पास होती है नोटोकॉर्ड। नोटोकॉर्ड मैंने बताया था कि एक स्केलेटल रॉड होती है, एक कार्टिलेजनस रॉड होती है जिसकी हेल्प से अटैच्ड होते हैं मसल्स। अगर वो नोटोकॉर्ड इन स्टार्टिंग से लेकर एंड तक प्रेजेंट नहीं होगा किसी भी एनिमल की लाइफ में तो उसको बोलेंगे प्रोटोकॉर्डेटा। लेकिन अगर ये नोटोकॉर्ड कन्वर्ट हो जाती है वर्टिब्रल कॉलम, जिसको हम बोलते हैं हमारी रीढ़ की हड्डी में, तो उनको हम बोलते हैं वर्टिब्रेटाज। आज हम यहीं तक पढ़ेंगे, प्रोटोकॉर्डेटा को थोड़ा सा और डिटेल में, और वर्टिब्रेटा के अंदर आने वाली क्लासेस। वर्टिब्रेट्स के अंदर पता है कौन कौन आते हैं? आ, बहुत सिंपल, जिनको हम याद रख सकते हैं, हमारे फिशेज, हमारे एम्फीबियंस, हमारे रेप्टाइल्स, बर्ड्स, हम खुद, हम सब आने वाले हैं वर्टिब्रेटा में। और ये होने वाली है कल की कहानी। आज तक के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे। आज अच्छे से इसको याद कर लेना जितना भी अभी तक पढ़ाया है, ठीक है। मैंने क्या बताया, कॉर्डेटा जिनके अंदर नोटोकॉर्ड होती है उसी के अंदर आते हैं प्रोटोकॉर्डेट्स और वर्टिब्रेटा, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ तक? कंसेप्ट मैप फटाफट से देखें एक बार रिवाइज करने के लिए। कहाँ गया, ये रहा। अब ये सब कुछ और बेहतर रूप से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। क्या बताया मैंने, एनिमेलिया के अंदर सेलुलर लेवल अगर सबसे प्रिमिटिव था तो वो था पोरीफेरा। अभी तक कैविटी नहीं आई, कैविटी आनी शुरू होती है एस्केलमेंथिस से, ठीक है, जहाँ पे सूडो कैविटी होती है। उसके बाद आ जाते हैं हमारे प्रॉपर कैविटी वाले। प्रॉपर कैविटी में हमारे आ जाते हैं एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा जो होते हैं हमारे, वो आ जाते हैं इसमें, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद में हम लोगों ने पूरा कंपेयर की थी ये टेबल पीडीएफ में। प्लीज़ इस टेबल को अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा। ये टेबल एनसीईआरटी से उठी हुई है। यहाँ पे अगर थोड़ा सा पीडीएफ में भी क्लियर ना होना तो एक बार एनसीईआरटी उठा के देखना, वही लेकर आई हूँ मैं। सरकारी एग्जाम, सरकारी किताब, प्यारी एनसीईआरटी, वहीं से आया है ये, वहाँ से एक बार क्लियर कर लेना, ठीक है। कंसेप्ट में आपकी हेल्प से करोगे, चार्ट की हेल्प से करोगे, सब याद हो जाएगा, ठीक है। रिवाइज करते रहना और सब लोग अपना ध्यान देना, ठीक है। चलो बाय बाय।